एक दिन गौतम बुद्ध अपने शिश्यों के साथ एकदम शांत बैठे हुए थे। उन्हें इस प्रकार बैठे हुए देख शिश्य चिंतित हुए कि कहीं वह अस्वस्थ तो नहीं है। एक शिश्य ने उनसे पूछा कि आज वह मौन क्यों बैठे हैं? क्या शिश्यों से कोई गलती हो गई है? इसी बीच एक अन्य शिश्य ने पूछा कि क्या वह अस्वस्थ हैं? पर बुद्ध मौन रहें। तभी कुछ दूर खड़ा व्यक्ती जोर से चिलाया। आज मुझे सभा में बैठने की अनुमती क्यों नहीं दी गई है? बुद्ध आँखें बंद करके ध्यान मगन हो गए। वह व्यक्ती फिर से चिलाया। मुझे प्रवेश की अनुमती क्यों नहीं मिली? इसी बीच एक उदार शिष्य ने उसका पक्ष लेते हुए कहा कि उसे सभा में आने की अनुमती प्रधान की जाए। बुद्ध ने आखें खोली और बोले नहीं वह अचूत है। उसे आग्या नहीं दी जा सकती। यह सुनकर शिष्यों को बड़ा आश्चर्य हुआ। बुद्ध उनके म वह क्रोधित होकर आया है। क्रोध से जीवन की एकागरता भंग होती है। क्रोध ही व्यक्ति प्राय, मानसिक हिंसा कर बैठता है। इसलिए जब तक वह क्रोध में रहता है, तब तक अचूत होता है। इसलिए उसे कुछ समय एकांत में खड़े रहना चाहिए। क्रोधित शिश्य भी बुद्ध की बातें सुन रहा था। पश्चाताप की अगनी में तपकर वह समझ चुका था कि अहिंसा ही मनुष्य का महान करतव्य वव परमधर्म है। वह बुद्ध के चरणों में गिर पड़ा और कभी क्रोध न करने का प्रण लिया। शिक्षा, आशय यह है कि क्रोध के कारण व्यक्ति अनर्थ कर बैठता है और पश्चाताप उसे बाद में होता है जिसका कोई लाभ नहीं मिलता इसलिए हमें क्रोध नहीं करना चाहिए। असल माइने में क्रोधित व्यक्ति अच्छूत हो जाता है और उसे अकेला छोड़ देना चाहिए। क्रोध करने से तन, मन और धन तीनों की हानी होती है। क्रोध से ज्यादा हानिकारक कोई और वस्तु नहीं है।